नमस्कार। चलते चलते कुछ ऐसी चीज़ें मिल जाती हैं जो अतीत की यादें ताज़ा कर जाती हैं। अभी हम लोग अपने कैमरामैन के साथ चल रहे थे, रास्ते में एक ऐसी चीज़ें दिखाई दी उस मनोरम स्थान पर जिसको आप लोग भी देखना चाहेंगे, और मैं चाहता हूं कि मेरी नज़र से उस चीज़ को आप लोग भी देखें और इस चीज़ को महसूस करें। हो सकता है कि आपका घर अगर नदी के किनारे हो तो इस अनुभव से आप भी वंचित नहीं होंगे। मुझे उम्मीद है कि यह अनुभव आपको ज़रूर गुदगुदाएगा या उस चीज़ की याद दिलाएगा जब आप अपने बचपन में इस चीज़ को किया करते होंगे। मैं उस चीज़ को दिखाने जा रहा हूँ। रास्ते में मुझे एक नदी दिखाई दी। उस नदी के जलाशयों में जो हमने दृश्य देखा वो हमारे बचपन की यादों को ताज़ा कर दिया। उस दृश्य में मैंने एक चीज़ देखा, एक व्यक्ति जो चिलचिलाती धूप में उस जलाशय में लंबा सा एक बांस के लकड़ी को लिए हुए, जिसमें एक धागा, उस धागे को एक, उसको हम एक लोहे के तार जो एक मुड़ा हुआ है, जो आपके हिंदी वर्ण का गौ के समान होता है, जिसको हम अपनी भाषा में या उनके भाषा में शायद बंसी कहते हैं। बंसी जिससे मछलियों को फंसाया जाता है। उस बंसी के तकरीबन एक फुट छोड़ करके एक ऐसा चीज़ जो पानी में तैरता हो उसको बांधते हैं। फिर उस धागे के माध्यम से जो बंसी बंधी होती है उस बंसी में हम मछली के लिए चारा लगाते हैं, क्योंकि मछली उस चारे को, चारे की सुगंध से दूर दूर से लेकर यहाँ आएगी। और मैं एक चीज़ यहाँ बताना चाहूँगा आपसे, भूख भूख मनुष्य को अंधा कर देता है, जीव को अंधा कर देता है। तो भूख के लालच में वह मछली उस चारे के पास आती है और उस चारे में बंसी लगी हुई है और उस चारा को खाती है और चारा के साथ साथ वो बंसी को भी खा जाती है। तब ऊपर जो एक कंडा लगा होता है, जो कनेरा लगा होता है, वह एक सिग्नल भेजता है। जो मछली मारने वाले शिकारी हैं उस सिग्नल को देखकर मछली मारने वाला वह शिकारी उस चीज़ को खींचता है और वो, वो मछली जो है उस कांटे में फंसकर बाहर चली आती है। एक चीज़ मुझे यहाँ याद आता है कि वो जो कंडा लगाया जाता है जिसके नीचे एक बंसी होता है, बंसी में शिकार के लिए दाना लगाया जाता है और जब वो दाना खाती है तो वो कड़ेना ऐसे ऐसे करता है। एक एक साहित्यिक बात है कि वो कंडा कुछ कहता है मछलियों से, उसमें अपना एक संकेत देता है।
यानी कड़ेना जो नीचे है और कड़ेना में के नीचे जो बंसी है, उस बंसी में जो चारा लगता है वो चारा कहता है मछली से। आंचलिक भाषा भोजपुरी है, वो चारा मछली से कहता है। क्या कहता है कि उता धैलस मोरा के, मतलब वह शिकारी मुझे पकड़ करके और इस बंसी में गाँथ दिया, इस बंसी में लगा दिया, इस बंसी में पिरो दिया तुम्हारे लिए। उता धैलस मोरा के, इसका तात्पर्य है कि जो शिकारी मछली मारने के लिए आया है वह शिकारी को पकड़ने के लिए एक चारा लगाता है जो एक अर्थवर्म होता है। अर्थवर्म यानी चारा, उस चारे को पकड़कर और बंसी में उसको गूँथा जाता है, केंचुआ। इसलिए गूँथा जाता है कि उसको पकड़ने के लिए मछली आएगी और खाएगी। तो वो कह रहा है मछली से कि उता धैलस मोरा के, यानी शिकारी मुझे पकड़ के इसमें गाँथ दिया, पर तेमत धरिहे मोरा के, मछली तुम मुझे मत पकड़ो, नहीं तो ऊपर वाला मटकी मारे, यानी ऊपर कंडा एक लगा हुआ है, जब मछली पकड़ेगी तो हिलता है, वो हिलेगा तो शिकारी को पता चलेगा कि मछली वहाँ आ गई है और फट खींच लेगा। तो यहाँ स्पष्ट बातें होती है कि चारा कहता है मछली से कि उता धैलस मोरा के, पर तेमत धरिहे मोरा के, ना तो ऊपर वाला मटकी मारी आ खींच ले जाए तोड़ा के। इस तरह से मछली बाहर आ जाती है शिकारी के पास। इसमें एक बातें स्पष्ट होती है कि भूख किसी की बातों को नहीं सोचता, नहीं समझता, और इस तरह से जलीय जीव मछली बाहर आती है शिकारी के हाथों में। चलिए मैं आपको इस चीज़ को और विस्तार रूप से दिखाते हुए कंडा क्या है, मछली क्या है, शिकारी क्या है, मैं उस पर थोड़ा फोकस करना चाहता हूँ। यह है एक शिकारी हैं जो मछली मारने के लिए नदी के तट पर हैं और इन्होंने जो मैंने आपको बताया वो कंडे वाली बात, ये लकड़ी है। चार छीपें इनके पास हैं और चारों छीप में जो है इन्होंने वो रस्सी नुमा चीज़, वो धागा इन्होंने लगा रखा है और यह धागा के माध्यम से, धागे के माध्यम से मैं आपको एक बार दिखाऊं, यह धागा है और इस धागे के माध्यम से इन्होंने इस कंडे को बांधा है, जो कंडा बताता है कि नीचे मछली पकड़ी कि नहीं। और इसके नीचे ये बंसी लगाई गई है और बंसी में ये चारा है। इस चारे को पकड़ने के लिए बंसी मछली आती है और यह कंडा जो है इशारा करता है और इसको इस तरह से हम नदी में डालते हैं। डालने के बाद कुछ देर तक इंतज़ार करने के बाद वो क्रिया फिर दोबारा दोहराई जाती है और जिस तरह से चारे ने बताया उसी प्रक्रिया के साथ ये जो हमारे शिकारी हैं, मछली मारने वाले, वो उस प्रक्रिया को निभाते हुए और छिप को हाथ में लेकर मछली को बाहर खींच लेते हैं। देखिए, इन्होंने अपने शिकार के बदौलत कुछ मछलियाँ पकड़ी हैं।
जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, ये मछली उसी नियम के साथ इन्होंने मछली पकड़ी है और इसी रस्से में बांध करके इसको पानी में रखा गया है, क्योंकि यह जब घर जाएगी तो जीवित रहेगी, जीवित अवस्था में रहेगी और यह खराब नहीं होगी। जो खुद मछली के शिकारी हैं, इनको अनुभव रहा है बहुत दिनों का, लेकिन इसमें ये पहले दिखाई दिया करते थे, लोग मारते थे, लेकिन विगत तीन चार सालों में इस नदी में पानी नहीं होने के चलते यहाँ ऐसे लोग दिखाई नहीं देते। लेकिन आज बड़ी खुशी की बात है कि हम लोग गुजर रहे थे, वहीं से ये शिकारी भाई हमको दिखाई दिए। तो आपका यह अनुभव जो मछली मारने का है,
जी।
मैं मुझे जहाँ तक उम्मीद है कि पानी तो इसमें तीन चार साल के बाद ही आया है।
हम्म चार साल हो गया।
हाँ तो ये मछली मारने में आपको आनंद आता है। कौन कौन सी मछलियाँ इसमें हैं?
खाली ज़्यादा गरई है।
ज़्यादा गड़ई है। अच्छा अच्छा। हाँ तो इनके कहने का मतलब है कि यहाँ पानी भी थोड़ा है और थोड़ा जंगल भी है, तो इसमें वो मछलियाँ हैं जो पाँक में रहा करती हैं। नहीं जी, जो पाँक में रहा करती हैं वो मछलियाँ इनको ज़्यादा पकड़ने में आनंद आता है, क्योंकि उसको मारना भी आसान होता है।
हम्म।
चलिए, तो ये हमने आपको दिखाया बचपन का वो चीज़ जो कभी हम भी किया करते थे या आप भी किया करते होंगे, तो उसकी भीनी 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 सी जो बातें हैं वो ताज़ा हो गई। आप इसको देखें और इसका आनंद लें। नमस्कार।